Hello friends, welcome my YouTube channel. में आपका स्वागत है फिर से आप सभी के लिए बहुत ही प्यारी सी अपडेट है वो लेकर आ चुका हूं। यानी कि मेरिट के आधार पर आप सभी के लिए फिर से जो STAFF NURSE की वैकेंसी है वो आपको यहां पर देखने को मिलेगी। यानी कि इस वैकेंसीज के अंदर जो NURSING वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ पर आपको इस वैकेंसीज के लिए क्वालिफाइड रहेंगे पैरामेडिकल्स और जो नर्सेज हैं वो यहाँ पर क्या होने वाली है, क्वालिफाइड होने वाली है। बात करेंगे कौन सी वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो सबसे पहले देख लीजिएगा, SAIL की तरफ से वैकेंसी आपको दी गई है, यानी कि steel authority of the India limited की तरफ से वैकेंसी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यही रहेगा कि आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है, आपकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो रहेगी आपकी इंटरव्यू के आधार पर। यानी कि आपको क्या होगा, छोटा सा इंटरव्यू होगा और डायरेक्टली आपका सिलेक्शन होगा। कोई भी आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वो आपका यहाँ पर नहीं होने वाला है। और इस वैकेंसी का जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आपकी बिना कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम के आपके यहाँ पर जो भर्ती है वो आपकी होने वाली है। बात करेंगे एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पर देख लीजिएगा जो जनरल कैटेगरी है, जनरल कैटेगरी की एज लिमिट आपकी तीस ईयर रहेगी। जो ओबीसी कैटेगरी है, ओबीसी के लिए आपको तैंतीस ईयर एज लिमिट रहेगी। एससी और एसटी कैंडिडेट है उनके लिए पैंतीस ईयर रहेगी और जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट है उनके लिए आपको पैंतालीस ईयर, ठीक है। इस प्रकार से पैंतालीस year SC ST physical handicap में, ओबीसी तैंतालीस और चालीस जनरल। इस प्रकार से आपकी क्या रहेगी, अलग अलग आपकी यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो एज लिमिट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं कि कंप्लीटली आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी इस वीडियो से रिलेटेड, इस वैकेंसी से रिलेटेड कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाऊंगा। तो आप रेगुलरली यहाँ पर बने रहेगा, वीडियो के लास्ट तक आप यहाँ पर जरूर से देख लीजिएगा, ठीक है। बात करेंगे एलिजिबल कंडीशंस के बारे में कि किस प्रकार से आप अप्लाई करेंगे, कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। और साथ में आपको मैं बता दूं कि आपको अप्लाई करने की जो कंप्लीटली प्रोसेस है वो भी आपको मैं बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, ठीक है। यहाँ पर आपको सीरियल नंबर दिया गया है और आपकी क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर दी गई है। तो सीसीयू टेक्नीशियंस की आपकी जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर देख लीजिएगा क्रिटिकल केयर टेक्नोलॉजी के अंदर अगर आपके पास डिग्री या डिप्लोमा है तो आप भर सकते हैं, नहीं तो जीएनएम और बीएससी NURSING जो कैंडिडेट है वो भी क्या करेंगे, इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। यानी कि जो जीएनएम कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, बीएससी NURSING कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, पोस्ट बीएससी NURSING कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। और अगर इंटरेस्टिंग है तो एमएससी NURSING कैंडिडेट भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि आपके लिए यहाँ पर जो जिन्होंने क्रिटिकल केयर यूनिट यानी कि सीसीयू के अंदर अगर आपके, आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप भरेंगे, बाकी आपके पास अगर जीएनएम बीएससी का अगर सर्टिफिकेट है तो भी आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये आपके लिए क्या रहेगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहेगा, ठीक है। और इसके अंदर देख लीजिएगा आपको कंप्लीटली आपको मैं बता रहा हूं कि आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करना है और उसके बाद में आपको आगे की प्रोसेस है, या तो आपको मेल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा या फिर मोबाइल नंबर के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा आगे की इंटरव्यू के लिए। और आपको इंटरव्यू देने के बाद में फाइनली आपकी वहां पर ज्वाइनिंग करवा दी जाएगी और ज्वाइनिंग करवाने के बाद में आपका वहां पर जो जॉब है वो स्टार्ट हो जाएगी। ये तो हो गई आपकी जॉब की वैकेंसीज के बारे में, कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे, कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। बात करेंगे अब किस प्रकार से आप इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है, more detail please visit the career link W W dot sail dot C O dot in क्या है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि आपको सेल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर आपको विजिट करना होगा और वहीं आपको जो ये वैकेंसी है वो आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिएगा आपको sending a mail to the, आपको ये मेल भी दी गई है, इस मेल के ऊपर भी सेंड कर, कर सकते हैं अगर आप और डिटेल लेना चाहते हैं या फिर आप एक्स्ट्रा कुछ डिटेल यहाँ पर निकलवाना चाहते हैं तो वो चीज़ आप ले सकते हैं यहाँ पर। बाकी आपको इंटरव्यू में बता दूं, इंटरव्यू आपको सिक्सटीन सितंबर को आपको जो इंटरव्यू है वो आपको देखने को मिलेगा। और पहले से और बता देता हूँ आपको कि कहाँ रहेगा, तो conference hall OPD block Burnpur hospital के अंदर आपका जो इंटरव्यू है वो आपको देखने को मिलेगा। रिपोर्टिंग टाइम देख लीजिएगा, नाइन एम से इलेवन ए एम के बीच में आपको रिपोर्ट करना है अपने इंटरव्यू के लिए। उसके बाद में वहां पर आपको क्लियरली बता दिया जाएगा कि आपकी ज्वाइनिंग होगी या नहीं होगी, वो सारी प्रोसेस रहेंगी आपके इंटरव्यू के बाद में। ठीक है, तो ये आपकी सेल की तरफ से एक छोटी सी भर्ती थी जो कि मेरिट के आधार पर आपके लिए करवाई जा रही है। तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट देना बहुत ही जरूरी था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इंटरेस्टिंग लगी, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को ऑन करना है और साथ में आपको वीडियो को शेयर करना है। बाकी मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। जय हिंद।